नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं ek news 24। देखिए, बिहार में विधानसभा चुनाव की शुरुआत होने से पहले एक बार फिर से chirag paswan और nitish kumar आमने सामने हो गए हैं। जी हां, बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि nitish kumar के फैसले से chirag paswan नाराज है और इतने नाराज है कि उनके फैसले से सहमति नहीं रखते हैं और ना ही उनकी पार्टी रखती है। वैसे में अब बिहार में जो है एक बार फिर से सियासत गर्म हो गया है, क्योंकि chirag paswan ने कुछ ऐसा बयान दिया जिसके बाद राजनीति जो है खूब हो रही है। तो वहीं पर आरसीपी सिंह, बीजेपी वाले आरसीपी सिंह जो है वो बड़ा फैसला ले लिए हैं और बीजेपी को इसके लिए सीधा सीधा अल्टीमेटम दे दिया गया है आरसीपी सिंह के द्वारा। तो हम तमाम मुद्दों पर बात करेंगे और हमारे सहयोगी इस वक्त प्रिया जी हमारे साथ है। प्रिया जी, जिस तरीके से chirag paswan और nitish kumar एक बार फिर से आमने सामने हो गए हैं और chirag paswan का जो बयान निकलकर सामने आया वो साफ तौर पे जाहिर किया कि nitish kumar बिहार में अच्छा काम तो किए, लेकिन उसी अच्छे काम में एक ऐसी गलती किए और उसके बाद बवाल हो रहा है।
जी विकास जी, जी। देखिए, chirag paswan केंद्रीय मंत्री और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के बीच आए दिन अनबने होती रहती है, क्योंकि बात आ जाती है यहाँ सीएम फेस का और आए दिन chirag paswan का किस तरह से जोरों शोरों से चर्चाएं तेज हो रही है। यहाँ तक कि chirag paswan को सीएम फेस के लिए भी पसंद किया जा रहा था, लेकिन इस बीच chirag paswan को सीएम नीतीश की तारीफें भी करनी थी, क्योंकि बीजेपी उन पर नकेल भी कर सकती है। सीएम नीतीश बीजेपी के सबसे खास व्यक्ति माने जाते हैं। कहा जाए तो किंग मेकर के रूप में सीएम नीतीश की पहचान इस वक्त बिहार में बनी है और मोदी जी के नजर में भी।
बिल्कुल।
लेकिन इस वक्त की बड़ी बात हो जाती है कि chirag paswan जहां एक तरफ वो दावा करते हैं कि इस बार का चुनाव वो सीएम नीतीश के समर्थन में लड़ेंगे, यानी उनके तरफ से ही रहेंगे, लेकिन बहुत बड़ी बात हो गई जब chirag paswan ने सीएम नीतीश को लेकर एक बड़ी बात कह दी। उनका साफ तौर पे कहना है सीएम नीतीश को लेकर के जाति जनगणना के फैसले को लेकर chirag paswan नाराजगी जताए। तो कहीं ना कहीं अब सीएम नीतीश के मंत्रिमंडल में इस तरह की खबरें निकलनी शुरू हो गई है कि एक तरफ chirag paswan दावा करते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि वो सीएम नीतीश के खिलाफ नहीं बोलना चाहते हैं, और दूसरी तरफ उनके फैसले पर इस तरह से बेबाक होकर वो ताबड़तोड़ बोलना शुरू कर दिए हैं। तो आखिर chirag paswan कर क्या रहे हैं?
बिल्कुल।
कभी यू टर्न लेते हैं तो कभी बातों को लेकर के खुलासा कर दे रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं chirag paswan अभी भी सीएम नीतीश के साथ अनबने अपनी जारी रखे हैं।
देखिए, और सीधा सीधा chirag paswan को आड़े हाथों नीतीश के मंत्री ने लिया है और साथ ही साथ आरसीपी सिंह ने भी बीजेपी को अल्टीमेटम जारी कर दिया है।
जी
तो नीतीश के वो कौन सबसे खास मंत्री हैं जिन्होंने chirag paswan को धोया और खूब धोया, आरक्षण के मुद्दे को लेकर और जातीय जनगणना को लेकर।
जी विकास जी। जी विकास जी, आपको बता दें कि सबसे ज्यादा खास मानने वाले व्यक्ति सीएम नीतीश के श्रवण कुमार, जो कि chirag paswan को जमकर फटकार लगाए हैं। एक तरफ श्रवण कुमार का साफ तौर पे कहना है कि चिराग जी बिहार में बने हुए हैं, बिहार की जनता को भरोसा दिला रहे हैं। दूसरी तरफ वो सीएम नीतीश को भी भरोसा दिला रहे हैं कि वो उनके अपने व्यक्ति हैं, बीजेपी को भी भरोसा दिलाते हैं कि वो बीजेपी यानी मोदी के हनुमान है। लेकिन दूसरी तरफ फैसलों पर नाराजगी जताते रहते हैं। आए दिन बीजेपी के भी कई बड़े फैसलों पर chirag paswan जी नाराजगी जताते रहे, लेकिन अब उनका टारगेट सीएम नीतीश पर सेट हो गया है। सीएम नीतीश के जाति जनगणना पर उन्होंने बेबाक होकर जिस तरह से बोलना शुरू किया, ये कहीं ना कहीं सीएम नीतीश के कार्य पर उंगली उठाने का कार्य की है और यही कारण रहा कि श्रवण कुमार ने तुरंत chirag paswan को जमकर फटकार लगा दिए और बयानबाजी करने लगे। मीडिया कर्मियों के सामने chirag paswan की एक एक कर कई गलतियों को गिनवाने लगे।
जी, अगर हम बात कर ले प्रिया जी, तो वहीं पर आरसीपी सिंह, वही आरसीपी सिंह जो कभी nitish kumar के साथ हुआ करते थे, वो बीजेपी का दामन थामे, क्योंकि nitish kumar अब उन्हें पसंद नहीं करते हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
लेकिन nitish kumar के वजह से आरसीपी सिंह का जो करियर है वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि इस वक्त nitish kumar एनडीए का हिस्सा है।
जी।
वैसे में nitish kumar से बगावत तो हुआ, लेकिन अब बीजेपी के साथ भी बगावत और सीधा-सीधा चुनौती।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, देखिए विकास जी, बात किया जाए आरसीपी सिंह यानी बीजेपी में काफी जाने माने जाते थे और ये भी कैसे लगाई जा रही थी कि बीजेपी से उन्हें कोई बड़ा पद भी मिल सकता है। हालाँकि आरसीपी सिंह वो नेता हैं जो काफी वोटिंग लिस्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी जो बड़ी बात निकलकर सामने आ रही है, एक तरफ नीतीश के साथ उनकी दुश्मनी होती है, वहां से खटपट होकर आरसीपी सिंह उनका दामन छोड़ते हैं, बीजेपी के साथ गए। अभी बीजेपी से उन्हें जो क्यासे लगाई जा रही थी, उन्हें जो उम्मीदें थी बीजेपी से, वो पूरा नहीं हो पाया। हालाँकि बीजेपी के सबसे इस वक्त पसंदीदा सीएम नीतीश है और सीएम नीतीश के फैसले के अगेंस्ट में जाके बीजेपी कोई ऐसा बड़ा कदम नहीं उठाएगा और यही कारण रहा कि अब आरसीपी सिंह ने अपने मूड को बदलना शुरू कर दिए हैं। यानी उनका साफ तौर पे रुझान और झुकाव देखा जाए तो तेजस्वी यादव यानी आरजेडी की तरफ ज्यादा बढ़ रही है। आए दिन प्रशांत किशोर राजद के नेता यानी कि तेजस्वी यादव पर बयानबाजी करते नजर आए। उनका साफ तौर पे कहना है नौवीं फेल, आठवीं फेल, इस तरह की कई बयानबाजी होती रही। सिर्फ प्रशांत किशोर ही क्या, कई नेताओं ने राजद के नेताओं को लेकर के कभी मूर्खता, कभी गाय चारा ऐसे नाम देते रहे, लेकिन अब आरसीपी सिंह इस पर तोप लगाते नजर आ रहे हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि अगर हिस्ट्री खोलकर देखा जाए तो इतिहास में ऐसे कई बड़े हमारे राजनीति में नेताएं हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं। उन्होंने एक उदाहरण के तौर पे डॉक्टर का भी बताया कि अगर डॉक्टर पढ़ा लिखा रहे और इलाज करने का ज्ञान ही ना रहे तो उसका क्या फायदा है। यानी साफ तौर पे यहाँ देखा जा रहा है कि आरसीपी सिंह का रुझान धीरे धीरे अब तेजस्वी यादव की पार्टी की तरफ हो रहा है। यानी जो बड़ी बातें निकलकर सामने आ रही है यहाँ से कि आरसीपी सिंह अब राजद का दामन थाम सकते हैं।
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, आरसीपी सिंह जो है इस वक्त अपने करियर को लेकर चिंतित है और वो राजद का दामन किसी भी वक्त थाम सकते हैं।
बिल्कुल
और जिस तरीके से इस वक्त आरसीपी सिंह जो है वो सीधा सीधा बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का बचाव कर रहे हैं, ये सबसे अहम हो जाता है, क्योंकि इस वक्त पूरी एनडीए जो है वो तेजस्वी यादव को घेरने में लगी है, लालू यादव को घेर रही है, बिहार की जनता को जंगल राज याद दिलवा रही है।
बिल्कुल
तो वहीं पर आरसीपी सिंह का कहना है कि बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जो हैं, अगर बिहार के उप मुख्यमंत्री बने थे तो वो पूरी तरीके से जो हमारे नियम और कानून है उसके तहत बने थे, वो जोर जबरदस्ती से नहीं बने थे। वैसे में जो लोग आज उन्हें नौवीं फेल कहते हैं वो किस तरीके से उन्हें नौवीं फेल बोल रहे हैं, ये तो अहम सवाल हो जाता है। और ऐसे कई उदाहरण हैं जो लोग नौवीं फेल होने के बाद भी बहुत अच्छे अच्छे कुर्सियों पर बैठे और उसके साथ साथ में वो लगातार देश का भी विकास किया। अगर हम बात कर ले लालू प्रसाद यादव की, तो लालू प्रसाद यादव भी कम पढ़े लिखे हैं, लेकिन वो रेलवे मंत्री रह चुके हैं।
बिल्कुल
और जब वो रेलवे मंत्री थे तो किस तरीके से विकास हुआ था, जो रेलवे घाटे में चल रही थी वो रेलवे किस तरीके से मुनाफे में आई थी, ये सबको आप लोगों को पता है सब कुछ।
बिल्कुल विकास जी, देखिए पढ़ाई तो जरूरी है ही, लेकिन उससे सबसे ज्यादा जरूरी ज्ञान है। अगर कहा जाए कि आप घंटे के 24 घंटे आप पढ़ाई करें लेकिन ज्ञान आपको रत्ती भर नहीं है, तो वो ज्ञान किस काम का। लालू प्रसाद यादव का विकास जी अभी आप जिक्र करें, वाकई लालू प्रसाद यादव भले ही उतने पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन वो जनता को जब भी संबोधित करने जाते हैं तो इतना ज्यादा कनेक्ट करते हैं कि आज उनके चर्चे ना सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी किया जाता है। लालू प्रसाद यादव के भाषण के लिए उन्हें जाना जाता है, यानी वो कितने अच्छे ज्ञानी और लोगों को जोड़ने का कार्य किए थे, ये तो नकारा नहीं जा सकता है।
बिल्कुल।
वही बात किया जाए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के, उन्होंने भी उतनी पढ़ाई नहीं की है, लेकिन आज पूरे देश की कमान संभाल रहे और तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने हैं। और यही कारण रहा है कि देश के प्रधानमंत्री विदेशों में भी जाकर के जुड़ाव महसूस कराते रहे। यानी सबसे ज्यादा पढ़ाई से जरूरी ज्ञान के साथ साथ आपको मानसिकता के रूप से स्ट्रांगली होना पड़ेगा। और तेजस्वी यादव भी अपने पिता के राह पर चल रहे हैं, भले उन्होंने पढ़ाई नहीं की, लेकिन जब भी कोई मुद्दा होता है तो बेबाक बोलने की उन्हें उनके अंदर क्षमता भी है।
बिल्कुल। और देखिए, इस वक्त बिहार की राजनीति गर्म हो गई है, गर्म हो गई chirag paswan की बयान को लेकर।
जी।
जिस तरीके से chirag paswan ने कहा कि बिहार में जातीय जनगणना जो हुआ वो अच्छी है और इसे पूरी देश में करवानी चाहिए, लेकिन इसे सार्वजनिक नहीं करनी चाहिए। अगर इसे सार्वजनिक कर देती है सरकार तो उससे देश में भेदभाव उत्पन्न हो सकता है।
बिल्कुल।
और यही कारण है कि बिहार में भेदभाव इस वक्त उत्पन्न हो चुका है। कई लोग कह रहे हैं कि हम 14 परसेंट है, तो कई लोग कह रहे हैं हम 18 परसेंट है, कई लोगों का कहना है कि ठीक है हम 10 ही परसेंट है लेकिन आपसे कम नहीं है।
वैसे में बिहार में जो स्थिति उत्पन्न हुई है वो nitish kumar की गलती है। हम भी चाहते हैं कि देश में कौन से जाति के कितने लोग हैं और उनकी संख्या क्या है ये सरकार को मालूम हो, ताकि हम उन्हें इसी तरीके से आरक्षण दे सके और जो सबसे पिछड़ा है उन्हें आगे लेकर आ सके।
जी। बिल्कुल।
कभी-कभी कोर्ट भी जब सरकार से लोगों की राय मांग लेती है, जो जनगणना होती है उसकी राय मांगती है, तो सरकार के पास भी ये डाटा जो है उपलब्ध नहीं होता है, ये chirag paswan का कहना है।
जी।
वैसे में देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए और लेकिन इसे सार्वजनिक नहीं करनी चाहिए, जिसके बाद chirag paswan बुरी तरीके से फंस गए हैं। nitish kumar के पार्टी ने सबसे पहले chirag paswan पे हमला किया, तो अब महागठबंधन यानी कि इंडिया गठबंधन जो बनी है वो भी हमलावर chirag paswan पे नजर आ रही है। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए आप रहिएगा ek news 24 के साथ। दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।